अलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल डॉग्स वीडिया में दोस्तों मोस्ट पॉपिलर डॉग बीड की सीरीज में आज हम बात करने वाले हैं फ्रेंच मैस्टिव के बारे में दोस्तो फ्रेंज मेस्टिव के बारे में जानने के लिए सिसक्राइब किजे हमारे चैनल को और चलिए आज के इंट्रेस्टिंग वीडियो स्टाट करते हैं फ्रेंज मेस्टिव याफी डौकी ने वूड डौकarenth ये एक फ्रेंच डॉग बीड है और मेस्टिफ टाइप डॉग बीड के कैटिगरी में आती है फ्रेंच मेस्टिफ का ओरिजिन फ्रांस से है ये बहुत ही स्टॉग और पावफुल डॉग है और इनके बोडी बहुत ही मस्पिलर होती है फ्रेंच मैस्टिफ, फ्रांस के वन ओफ दो मुस्ट डिक्षिन डॉग ग्रीड में से एक है फ्रेंच मैस्टिफ को पहले के टाइम में बहुत से कामों के ने यूज किया जाता था इनसे कार्ट खेचवाया जाते थे, भादी भर्धन समान उतवाया जाता था इनसे भेड बगरियों को गार्ड करवाया जाता था और यूरोप के बड़े-बड़े कासल्स में इन्हें इस गार्ड डॉग रखा जाता था फ्रेंच मैस्टिफ को अर्ली फोर्टिंग सेंचुरीज में हो जा गया था ये सावदर्ण फ्रांस में बोर्डॉप सुनाम के रिजिन पे पाय जाते थे और वही से इनका नाम पढ़ा डॉगी दे बोर्डॉग फ्रेंच मैस्टिफ बने ही वन ओव जो मोस्ट ओल्डेट डॉडेट में से एक हो लेकिन इने अमेरिकन कैनल क्लब में दूथाउजन एक में एज डॉग बीट रिफिघ्नष पिया गया और एक एक डॉग बीट के रैंगिंग में फ्रेंच मैस्टेट 63 पर है फ्रेंच मैस्टेट is glass थैस की डॉग बीड है और इनमें males के ऐबरेज हाई 24 इंचेस से लेके 27 इंचेस तक होती है और female में 23 इंचेस से लेके 26 इंचेस तक हो सकती है अगर इनके weight के बारे में बात करें तो males का average weight 68 kg तब हो सकता है या फिर उससे ज़ादा भी हो सकता है और females का average weight 47 kg या फिर उससे ज़ादा भी हो सकता है French Mastiff को देखते आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये dog बहुत एग्रेसिव और डेंजर है लेकिन ऐसा बिल्किल नहीं है French Mastiff बहुत एक calm temperament वाले dogs होते है और ये अपनी owners और उनके family को बहुत ही loyal होते है French Mastiff बहुत ही courageous और fearless dogs होते है ये अपने owner को बचाने के लिए हर कत्रे से भिनने के लिए तयार रहते है ये one of the most best guard dog में से एक है और ये छोड़े बच्चों के साथ भी easily रह सकते है इनने बच्च्पन से ही छोड़े बच्चों के साथ रखे तागी इने बड़े होने पर जागत कुछ प्रॉबलम ना हो और अगर आपे घर में बहुत ही छोड़े बच्चे है तो इनके बड़े size के बजह से बच्चों को थोड़ा सा सेफ रखे अगरवाइस फ्रेंच मेस्टिव बहुत ये अच्छे डॉग भी होते हैं अगर आप इन्हें अच्छी तरीके से सोशिलाइस करवाएं अगर आप अपने फ्रेंच मेस्टिव को दुसरे यूमेंस, एनिमंस, डॉग से साथ अच्छी तरीके से सोशिलाइस करवाएं अगर आप उसे सोशिलाइस नहीं करवाएंगे तो ये उनके साथ थुने एगरेसिव हो सकते हैं तो अच्छा यही होगा कि आप इन्हें दूशरे अनिमंस और दूशरे बेट्स के साथ अच्छे से सोशलाइज करवा है और वो भी बच्छपन से अगर आप French Mastiff को as a guard dog या फिर as a protective dog रखना चाते हैं तब उन्हें उसके लिए training दे ये बोला जाता है ये French Mastiff का head size according to their body सारे dog breed में से सबसे बड़ा होता है और उनके job muscle भी बहुत ही powerful होते हैं French Mastiff को regular exercise और हर रोल कम से कम दिन में दो बार लंबी walk की जरुवत होती है पाकि ये physically fit रह सके और गर्वयों को मौसम में इन्हें physical exercise ना करवाई जाए French Mastiff का latent size 4 to 6 पपिस तक होता है इनके बड़े size के कारण इनकी life span में बहुत ही कम होती है इनके average life span पायर से लेके एक एस तक होती है इनका short coat होता है और इन्हें grooming की बहुत ही कम जरुवत पड़ती है ये बहुत से अलग-अलग coat color में भी आते हैं जैसे कि fawn, mohogany और red इन तीनों color के dark और light शेल्ड में भी आते हैं तो दोस्तो ये था अमरा आज का episode French Mastiff के बारे में दोस्तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को कर दीजे like और मुझे कमेंट कर फिर जरुर पता है कि क्या आपके French Mastiff dog लेना पसंद करेंगे और क्या आपको French Mastiff dog breed पसंद आई है या नहीं मुझे कमेंट करते हैं जरुर पता हैं मिलते हैं दुस्ती किसी वीडियो में